ओके गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स चलिए गांधी के शिक्षा दर्शन की बात करते हैं। गांधी का शिक्षा दर्शन हर एक उस शिक्षक के लिए इम्पोर्टेंट है जो नया शिक्षक बनना चाहता है। शिक्षा से अभिप्राय, गांधी जी के अनुसार शिक्षा से अभिप्राय उस साक्षरता से नहीं है जिस साक्षरता का आज के समाज में बोलबाला है। और उनका कहना है कि साक्षरता का मतलब शिक्षा नहीं होती है, क्योंकि साक्षरता तो एक साधन है जिससे हम शिक्षा को प्राप्त करते हैं। ठीक है, शिक्षा तो एक साध्य है। शिक्षा से मेरा अभिप्राय बालक और मनुष्य के शरीर, मन तथा आत्मा का सर्वांगीण एवं सर्वोत्कृष्ट विकास होना चाहिए, ये है उनका अभिप्राय। इन्होंने जो जो आज के ज़माने के अनुसार देखें अगर तो थ्री आर पर फोकस करने की बात की है। पहली आर है रीडिंग। देखिए इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि रीडिंग माने कि बच्चे को पढ़ना आना चाहिए। पढ़ने से सारी कुछ की जा सकती है। अगर व्यक्ति को सही से पढ़ना आ गया, भाव के अनुसार समझ समझ के पढ़ना आ गया, तो उस बालक की पूरी लाइफ सर्वोत्कृष्ट हो जाती है, ये इन्होंने कहा था। और राइटिंग, राइटिंग में हम अपनी फीलिंग्स को लिखते हैं। राइटिंग्स में हम अगर प्राइमरी लेवल पे देखें तो राइटिंग का मतलब सिर्फ ये होता है अक्षरों का लिखना, ज्ञान कराना, तो वो तो साक्षरता हो गई। लेकिन अगर सही से शिक्षित है व्यक्ति तो अपने विचारों को, अपने मन के भावों को लिख सकता है, साथ ही साथ अच्छी चीज़ें लिख कर वो समाज में ढेर सारा बदलाव ला सकता है। और एक शिक्षक के लिए लिखना और पढ़ना ये इम्पोर्टेंट होता है। साथ ही साथ अरिथमेटिक, तो उस समय में इसका उच्चारण हम अरिथमेटिक के रूप में करते थे, इसलिए इन्होंने थ्री आर की बात की है। थ्री आर में पहला रीडिंग हो गया, दूसरा राइटिंग हो गया और तीसरा हो गया अरिथमेटिक। अरिथमेटिक में हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन को सीखते हैं, जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग जैसी गणितीय संक्रियाओं को सीखते हैं। तो ये थ्री आर पर उन्होंने फोकस्ड करने को कहा है। साथ ही साथ इसे सर्वोत्कृष्ट विकास या सर्वांगीण विकास की अगर बात करें तो ये थ्री एच से ही संभव है। हमारा हैंड, हैंड माने हो गई हाथों से, हाथों से ही हम रीडिंग राइटिंग का कार्य करते हैं, अरिथमेटिक में भी हाथों का उपयोग करते हैं। तो ये बड़ा ही कोरिलेटेड है, एक दूसरे से रिलेटेड है। हैंड, हैंड को हम हुनर के रूप में भी, स्किल के रूप में भी देख सकते हैं। अगर हमारा हाथ सही है, हमारे हाथ में हाव भाव में सही है, भाव भंगिमा से सही है, तो हम डांस अच्छा कर सकते हैं, हम म्यूजिक भी गाते। कभी आप देखते हैं म्यूजिक गाते समय या कोई भी बात हम करते समय हैंड का उपयोग करते हैं। तो हैंड और हेड, हेड सेकंड नंबर है। हेड माने अपनी दिमाग को ले लीजिए, जिसके अंदर आपका ये चौदह सौ ग्राम का आपका दिमाग है और इसमें ढेर सारी तंत्रिकाएँ हैं, ढेर सारा तंत्र है। इतना बड़ा विशाल सा आपका हेड में ही आपकी आँखें हैं, आँखों में आपके, आपको पता है कितने मेगापिक्सल का कैमरा लगा हुआ है आपकी आँखों में? फाइव सेवन सिक्स, जी हाँ, पाँच सौ छिहत्तर मेगापिक्सल का। और हम लोग मोबाइल के चक्कर में पड़े रहते हैं कि मोबाइल में तेरह मेगापिक्सल, पचास मेगापिक्सल इसी में, लेकिन फाइव सेवन सिक्स मेगापिक्सल का कैमरा आपके इसी हेड में है। और हेड के अंगों में अगर हम देखें, नाक है, माने कि चार जो आपकी ग्रंथियां हैं जिसे हम कहते हैं इंद्रियां, जिसे हम ज्ञान इंद्रिय कहते हैं, वो सारा हेड के अंदर ही तो है, आँख, कान, नाक, ठीक है, जीभ। तो ये हेड बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसका विकास हो जाएगा तो व्यक्ति का सर्वांगीण और सर्वोत्कृष्ट विकास हो ही जाएगा। और हार्ट, हार्ट माने हृदय होती है, हृदय से समझ रहे हैं आंतरिक विकास, आध्यात्मिक विकास के लिए हृदय का सही होना आवश्यक है। तो उनके अनुसार थ्री एच और थ्री आर पर फोकस करने की बात की गई, तो आप सभी शिक्षक बनेंगे, आप सभी शिक्षकों को थ्री एच और थ्री आर पर फोकस्ड करना है और अपने थ्री आर और थ्री एच को पहले, सबसे पहले आपको सर्वोत्कृष्ट बनाना है, तभी आप उसको सर्वोत्कृष्ट बालक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, हस्तांतरित कर सकते हैं। शिक्षक होता क्या है? एक पिता की तरह, एक मित्र की तरह, एक मार्गदर्शक की तरह, एक सहयोगी और एक आदर्श होना चाहिए। शिक्षक का अभिप्राय सिर्फ वही नहीं होता जो आज तक हम लोगों ने एक बना लिया है पूर्व धारणा, उस पूर्व धारणा से हटकर है। शिक्षक एक पिता की तरह, एक मित्र की तरह, एक मार्गदर्शक, गाइड की तरह होता है, एक कोऑपरेशन, हेल्पिंग नेचर वाला सहयोगी होता है और आदर्श तो वो होता ही है, उसके चरित्र और उसके कर्मों से वो आदर्श स्थापित करता है। इन्होंने जो शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा जीवन दर्शन अगर देखें तो वर्धा शिक्षा योजना, जिसे हम बेसिक शिक्षा या बुनियादी शिक्षा की बात की है, जो उन्नीस सौ सैंतीस में आई थी। गांधी जी ने बेसिक शिक्षा को निम्नलिखित रूप में स्वीकार करते हुए कहा है कि छः से लेकर चौदह वर्ष के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाए। ये राज्य की जिम्मेदारी है, स्टेट की जिम्मेदारी है। शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होनी चाहिए, मदर टंग होनी चाहिए और विद्यार्थियों द्वारा निर्मित सामग्री का उपयोग उसको क्रय कर विद्यालय में उसका व्यय करना चाहिए। यानी कि हस्तकला पर विकास करेंगे तो हस्तकला और उद्योगों से होगा क्या, बच्चे के अंदर आर्थिक विकास भी होगा। सर्वोत्कृष्ट विकास या सर्वांगीण विकास के लिए सिर्फ पढ़ाई ही नहीं इम्पोर्टेंट है, व्यक्ति का आर्थिक होना, उसके हैंड में हुनर आना चाहिए और चरित्र संयम का विकास और सर्वांगीण विकास, ये बेसिक शिक्षा की बुनियादी बातें थी और इन्हीं बातों को लेकर उन्होंने शिक्षा दर्शन को आगे बढ़ाया।